बाजार में अब साल भर गेंडे के फूलों की डिमांट रहती है तेवहारों पर या किसी आयोजन में या घरों की सजावट करनी हो या फिर वैवाहिक कारिक्रम हो बिना फूलों के ये रंग हीन होते हैं इनमें रंक उमंग भरने के लिए तो फूल होने ही चाहिए इसी तरह भक्ति भाव, पूजा पाठ की बाद हो या फिर उत्साह उल्लास का मौका फूलों की जरूरत होती ही है और फूलों में गेंडे की डिमांड सबसे जादा होती है ऐसे में किसान गेंडे की खेती कर अच्छा लाब उठा सकते हैं इसकी खेती में जहां लागत काफी कम आती है वही आमदनी काफी अधिक होती है गेंडे की फसल धाई से तीन महिने में तैयार हो जाती है एक बीघा में लागत एक हजार से डेट हजार रुपय की आती है वही सीचाई की भी अधिक जरुवत नहीं होती मात्र दो से तीन सीचाई करने से ही खेती लहलहाने लगती है जबकि पैदावार धाई से तीन कुइंचल प्रती बीघा तक हो जाती है गेंदा फूल बाजार में 70 से 80 रुपय प्रती कीलो तक बिख जाता है खास्त योहारों और वैवाहिक सीजन में जब इसकी मांग बढ़ जाती है तो दाम 100 रुपय प्रती कीलो तक के हिसाब से मिल जाते है देश के अलग-अलग इलाके में इसकी बुआई मार्च से जून और अगस्त से सतंबर तक किया जाता है सबसे पहले जानिए गेंदे की उन्नत किस्मों के बारे में गर्मी के लिए कुछ प्रजातिया है यह हमारा जो विदान चंदर के शिफ शिद्याल है गेंदे की बीज की मात्रा किस्मों के आधार पर तै होती है जैसे संकर किस्मों का बीज 700 से 800 ग्राम प्रती हेक्टियर जबकि सामानी किस्मों का बीज 1.25 किलो प्रती हेक्टियर परियाप्त होता है गेंदे के पौधे की रोपाई समतल क्यारियों में की जाती है रोपाई की दूरी उगाई जाने वाले किसमों पर नर्भर करती है गेंदे की उपज भूमी की उर्वरा शक्ति और फसल की देख भाल पर निर्भर करती है इसके साथ ही सभी तकनीक अपनाते हुए आमतोर पर उपज के रूप में कम से कम 125 से 1500 क्विंचर प्रती हेक्टेयर फूल मिलते हैं जबकि कुछ अच्छे किस्मों से खेती करने पर फूल उतपादन 350 क्विंचर प्रती हेक्टेयर तक प्राप्त किया जा सकता है इस तरह गेंदे की खेती कर आप न सिर्फ आसपास सुखंद फैला सकते हैं बलकि खूबसूरत फूलों से लदे खेतों को निहार कर अपनी सारी ठकान मिटा कर उल्लास से भर सकते हैं और साथ ही पास सकते हैं बहतर कमाई तो क्यूं न करें गेंदे की खेती ब्योरोपोर्ट जी मेडिया